हेलो स्टूडेंट्स, आप लोग कैसे हैं? मैं आशा करता हूं आप लोग जहां होंगे स्वस्थ होंगे और प्रसन्न होंगे। स्टूडेंट्स, आज हमारा ट्रांसलेशन के इसी टर्म में डे इलेवन हम लेकर आपके पास आए हैं, जिसमें हमारा वही फोर सेगमेंट आपके साथ है। Future perfect tense के बारे में आपको डिटेल में इस वीडियो में बताया जाएगा। उसके बाद आपको इससे रिलेटेड होमवर्क दिया जाएगा और फिर जो हम इसके पहले वाले वीडियो में आपको जो पढ़ाया था उसमें जो होमवर्क मिला था उसको हम उसका सोल्यूशन करेंगे, जिसमें इस सेगमेंट के नाम से है प्रीवियस होमवर्क सॉल्यूशंस। लास्ट में स्टूडेंट्स, मैं आपको स्पेशल टॉपिक के बारे में, किसी स्पेशल टॉपिक फैक्ट्स के बारे में बताऊंगा जो आपके ज्ञान को बढ़ाएगा। तो आज हम लोग पढ़ेंगे Future perfect tense के बारे में। Future perfect tense पढ़ाने से पहले मैं आपको बता दूं, आज आप एक बहुत महत्वपूर्ण पड़ाव पूर्ण करने जा रहे हैं। इंग्लिश ग्रामर में प्रवीणता प्राप्त करने हेतु टेंस के नियमों की जानकारी, उनकी प्रैक्टिस आज के दिन आपकी पूर्ण हो जाएगी। सो बहुत ध्यानपूर्वक आप इस पड़ाव को प्यार पार करें तथा दी गई exercises को सॉल्व करें एवं इसी तरह के वाक्य बनाने की प्रैक्टिस भी करें। मैं आपको ये सलाह देता हूँ कि आप बहुत ही मेहनत से इसके सारे एक्सरसाइज को कंप्लीट करें और सारे सेगमेंट को कम पढ़ें और सुनें, जिससे आपको कोई प्रॉब्लम ना होने पाए। फिर भी यदि आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो हमारे वीडियो के कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें, मैं आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करने का पूरा प्रयास करूंगा। तो स्टूडेंट्स, चलो अब हम लोग शुरू करते हैं। हमारा है future perfect tense. Future perfect tense होता क्या है? फ्यूचर का मतलब ही होता, आप लोग समझ रहे होंगे, ये भविष्य काल की बात हो रही। भविष्य काल उसे कहते हैं जो आने वाला समय होता है, भविष्य में जो होता है। उसके बाद परफेक्ट लगा, परफेक्ट का मतलब ही होता है कंप्लीट, पूर्ण। टेंस का मतलब आपको मैंने बताया है काल होता है, टेंस माने काल। तो Future perfect tense वो टेंस कहलाते हैं जिसमें फ्यूचर में कोई काम क्या हो रहा, पूर्ण कंप्लीट होने की बात कही जा रही हो। और कुछ पहचान हैं, इसको हम पढ़ लेते हैं। लिखा, Future perfect tense का प्रयोग ऐसे कार्यों को व्यक्त करने हेतु किया जाता है जो भविष्य में किसी सम, निश्चित समय या किसी अन्य कार्य के होने तक पूर्ण हो जाएंगे। मतलब कोई समय दिया रहता है, इस समय तक कंप्लीट हो जाएंगे, या फिर एक किसी निश्चित कार्य के पूरे होने का ज्ञान होता है, तो हम समझ लेते हैं Future perfect tense होता है। ऐसे वाक्यों के अंत में चुकेगा, चुकूंगा, चुकोगी आदि शब्द आते हैं। या समझ में आया, ये सब पहचान है। अब हमारा पहला सेंटेंस आता है अफर्मेटिव सेंटेंस के बारे में हम पढ़ेंगे। अफर्मेटिव सेंटेंस, सबसे पहले नीचे एक सेंटेंस आपको दिया रहेगा, उस सेंटेंस को आप देखिएंगे, वह अगले वर्ष तक यह प्रोजेक्ट पूर्ण कर चुकेगा। अब यहाँ पर हम देखें, वह अगले वर्ष, यहाँ टाइम ड्यूरेशन कंप्लीट होने का बताया गया अगले वर्ष तक, अभी कंप्लीट करने का बताया। उसके बाद पहचान इसमें चुकेगा लिखा है, तो इसको हम समझ जाना चाहिए हमें कि ये Future perfect tense का सेंटेंस हमारा है।
अब स्टूडेंट सबसे महत्वपूर्ण बात ये, यदि ये Future perfect tense का ये सेंटेंस मुझे पता चल गया तो सबसे बड़ी बात यह है इसका हम ट्रांसलेशन कैसे करेंगे। तो इसका ट्रांसलेशन जानने से पहले मैं आपको एक इसका स्ट्रक्चर बताऊंगा। स्ट्रक्चर आपके सामने है। सबसे पहले हम क्या लिखूंगा, सब्जेक्ट। सब्जेक्ट हमारा क्या है इसको हम ढूंढेंगे। तो सब्जेक्ट में हम पता करने के लिए इस पूरे सेंटेंस में कौन लगाकर प्रश्न पूछें तो आपको जो उत्तर मिलेगा वही आपका सब्जेक्ट होता है। जैसे वह अगले वर्ष तक यह प्रोजेक्ट कंप्लीट कर चुकेगा, तो कौन कंप्लीट कर चुकेगा, वह कंप्लीट कर चुकेगा। सीधी सी बात, वो प्रोजेक्ट को कौन अगले वर्ष तक कंप्लीट कर चुकेगा, वह। तो वह आपका क्या होगा, सब्जेक्ट होगा। तो इस तरह से हमें सब्जेक्ट पता चल जाता है। और क्या, कहाँ, कैसे, ये सब क्वेश्चन लगाकर प्रश्न पूछेंगे तो आपको ऑब्जेक्ट पता चलेगा। इसी क्रम में आपका वर्ब जो बचेगा वो हो जाता है। वर्ब जो बचेगा नहीं, वर्ब आपको पता चलता है जब किसी से वर्ड से, किसी मतलब शब्द से किसी कार्य का करना या होना, कंप्लीट करना बताया जाता है तो वर्ब होता है वो। तो हमारा स्ट्रक्चर इस तरह से सब्जेक्ट होता है, उसके बाद विल या फिर शैल, उसके बाद में प्लस हैव, इसमें हैव लिखेंगे, उसके बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म का प्रयोग करेंगे, उसके बाद ऑब्जेक्ट लिखेंगे और जो बचेगा लास्ट में अदर के रूप में हम लिख देते हैं, फिर फुल स्टॉप लगाते हैं। अफर्मेटिव सेंटेंस में फुल स्टॉप लगता है, ये ध्यान देना। और इसमें सबसे महत्वपूर्ण बात स्टूडेंट्स मैं आपको बता दूं, इसमें जैसे विल हैव या शैल हैव का प्रयोग होता है, बट इसमें विल हैज या शैल हैज का प्रयोग नहीं होता। हैज का प्रयोग मतलब इसमें नहीं किया जाता है, इसमें हैव का ही प्रयोग किया जाएगा। और इस तरह से हमारा सेंटेंस का स्ट्रक्चर कंप्लीट होता है। अब हम लोग इसका ट्रांसलेशन आपके सामने कर रहे हैं, इसी के अकॉर्डिंग जो मैंने स्ट्रक्चर बताया है आप लोग ध्यान से समझिए। उसके बाद देखें, वह अगले वर्ष तक, तो सबसे पहले हमारा सब्जेक्ट वह है तो हम वह लिख लेंगे। वह की अंग्रेजी क्या है, लड़का के लिए बात की जा रही है इसलिए ही लिखेंगे। लड़का होता तो सी हो जाता, तो ही सब्जेक्ट के बाद हम लिखेंगे वर्ब। मैंने बताया विल शैल या हैव, विल के साथ, विल किसके साथ लगता है, आई वी के साथ शैल लगता है नॉर्मली, बाकी सब के साथ विल का प्रयोग होता है। तो यहाँ पर हम ही के साथ विल का प्रयोग करेंगे, तो ही विल, विल उसके बाद हैव लगेगा, उसके बाद हैव लिख दीजिए, तो ही विल हैव वर्ब का थर्ड फॉर्म, तो पूर्ण करना, प्रोजेक्ट को कंप्लीट करना, तो यहाँ कंप्लीटेड हो जाएगा वर्ब का third form, C O M P L E T E D, completed. अब क्या आता है ऑब्जेक्ट, दिस, दिस प्रोजेक्ट, यह प्रोजेक्ट, यह आपका ऑब्जेक्ट है। क्या लगाकर प्रश्न पूछेंगे, वह अगले वर्ष तक क्या पूर्ण कर चुकेगा, तो यह प्रोजेक्ट, तो दिस प्रोजेक्ट आपको ऑब्जेक्ट हो गया, ये हमारा हो गया। उसके बाद और कुछ जो बचता है वो अदर में लिख देंगे, दिस प्रोजेक्ट कब तक, अगले वर्ष तक, तो बाई नेक्स्ट ईयर। इस तरह से हमारा ये सेंटेंस कंप्लीट हो गया। देखिए कुछ नहीं है, इसको आप कठिन मत समझे, सेंटेंस बड़ा दिख रहा है बट आप इस स्ट्रक्चर पर जाएंगे तो हमारा सेंटेंस बड़े आराम से कंप्लीट हो जाएगा। सबसे पहले मैंने लिखा सब्जेक्ट ही हो गया, विल शैल या है, विल हैव या शैल हैव में से आपने विल का प्रयोग किया, क्यों, क्योंकि ही सी इट इनमें आई वी को छोड़ करके नॉर्मली सबके साथ विल का प्रयोग होता है। विल लगा दिया, हैव लगना ही, हैव लगा दिया, वर्ब का थर्ड फॉर्म तो पूर्ण करेगा, तो पूर्ण करना आपका वर्ब है इसलिए कंप्लीटेड आपका वर्ब का third form complete completed completed होता है।
फिर ऑब्जेक्ट क्या पूर्ण करेगा, तो यह ऑब्जेक्ट पूर्ण, यह प्रोजेक्ट पूर्ण करेगा, तो यह प्रोजेक्ट के अंग्रेजी दिस प्रोजेक्ट हो गया, और आपका जो बचा ये हमारा अदर में आ जाता है अगले वर्ष तक, तो बाई नेक्स्ट ईयर। तो he will have completed this project by next year, ये हमारा सेंटेंस कंप्लीट हुआ। अब हम लोग आगे देखते हैं। अब हमारा रूल्स है, यदि वाक्य में एक अन्य वाक्य जुड़ा हो, यदि वाक्य में एक नहीं कोई सेंटेंस इस तरह से हो, वो सेंटेंस हो लेकिन उसमें एक वाक्य और जुड़ा हो, तो जो कार्य पहले पूर्ण होगा उसमें Future Perfect Tense का प्रयोग करते हैं, और जो कार्य बाद में पूर्ण होगा उसको प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का प्रयोग करेंगे। स्टूडेंट्स, इस एक बार मैं आपको थोड़ा सा रिकॉल करूंगा, इसके प्रीवियस वीडियो की तरफ मैं ले जाने का प्रयास करता हूं। आप समझिए, जब मैं आपको पास्ट, हाँ, पास्ट परफेक्ट टेंस के बारे में मैंने पढ़ाया था, तो इसी तरह का सेंटेंस में भी आया था। जो कार्य पहले होता उसको पास्ट परफेक्ट में करते थे और जो कार्य बाद में होता उसको पास्ट इंडेफिनिट में करते थे। तो उसी तरह से इस सेंटेंस में भी आपको सेंटेंस मिल रहा है। यदि आप वाक्य में दो कार्य हो रहा और ये आप पहचान जाएं ये Future Perfect Tense का वाक्य, जैसे मैंने पहचान में ही बता दिया था आपको, तो आप क्या करेंगे, जो कार्य पहले कंप्लीट हो रहा है उसको Future Perfect Tense में करिए और जो कार्य बाद में कंप्लीट हो रहा है उसको प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में करते हैं। तो इस तरह से हमारा स्ट्रक्चर है, देख लेते हैं। स्ट्रक्चर हमारा है, सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, सब्जेक्ट लिखेंगे। ये हमको पहचान में आ गया कि ये Future Perfect Tense का वाक्य है और इस तरह से हो किसी दो वाक्य को एक साथ मिलाकर कहा गया हो, कोई कार्य पहले किया जा रहा हो और एक कार्य फिर एक सेंटेंस दूसरा उसी में जुड़ करके हो। जैसे तुम्हारे आने से पहले वह अपना पाठ याद कर चुकेगा। एक तो कार्य क्या है, तुम्हारे आने से पहले, ये आने वाला एक सेंटेंस है, वह अपना पाठ याद कर चुकेगा। वो पाठ याद करने के बाद आने की बात एक करिए, पाठ याद करने के लिए दो दो वाक्य, दो दो बात को एक सेंटेंस में कहा गया है। तो इस तरह का भी सेंटेंस Future Perfect Tense में हो चुकेगा, चुकेगी है भी, तो आप समझ जाइए कि Future Perfect Tense का वाक्य है। और इसका स्ट्रक्चर मैंने इस तरह से सेंटेंस का स्ट्रक्चर ये लिखा है, सब्जेक्ट होता है, उसके बाद विल या शैल, उसके बाद है वर्ब का थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। ये कब करेंगे, जो कार्य पहले हुआ है उसको इस फॉर्मेट में ट्रांसलेशन करेंगे, जो कार्य बाद में हुआ है उसमें बिफोर लगा करके सब्जेक्ट लिखेंगे, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म या फिर वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में यस या यस जोड़ देते हैं, फिर ऑब्जेक्ट, ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का सेंटेंस हो जाता है। अब हम लोग करते हैं बिना समय गंवाए हुए। हम सबसे पहले क्या है, तुम्हारे आने से पहले वो अपना कार्य पूर्ण कर चुका, पाठ याद कर चुके हैं। सबसे पहले कौन सा काम हुआ, उसने तुम्हारे आने से पहले, मैंने आया बाद में पाठ पहले याद कर लिया, तो वह अपना पाठ याद कर चुकेगा। ये सेंटेंस आपका, ये इसमें जो ये सेंटेंस बताई, ये कार्य पहले हुआ है, तो वह अपना पाठ याद कर चुकेगा, इसकी ट्रांसलेशन हम करेंगे। तो वह क्या ही हो जाएगा, उसके बाद विल लगता है, ही के साथ में विल, फिर हैव लग जाएगा सेंटेंस के फॉर्मेट के अकॉर्डिंग, उसके बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म। तो लर्न याद करना होता, लर्न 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 होता है, L E A R N T, L E A R N T, learn. उसके बाद सब्जेक्ट हो गया विल हैव लर्न, उसके बाद ऑब्जेक्ट आता है, क्या याद कर चुके हैं अपना पाठ, तो क्या अपना के अंग्रेजी ही के अकॉर्डिंग हिज होता है, हिज लेसन।
उसके बाद क्या आता है, कंप्लीट होगा ये तो सेंटेंस हमारा। अब हम लिखेंगे पहले की अंग्रेजी, फिर यहाँ लिखेंगे बिफोर, यहाँ मैंने लिखा है before, B E F O R E, before. उसके बाद सब्जेक्ट लगेगा। अब ये देखो इसमें सब्जेक्ट क्या है, तुम्हारी, तुम है, तो यू लग जाएगा सब्जेक्ट आपका, यू हो गया। उसके बाद क्या लगेगा, सब्जेक्ट के बाद में वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। अब यू के साथ आप प्रेजेंट डिफरेंट टेंस में एक बार फ्लैशबैक हुई। प्रेजेंट डिफरेंट टेंस में क्या बताया, आई यू बी दे और प्लूरल सब्जेक्ट के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म में एस एस नहीं लगता है, लेकिन ही सी ई और सिंगुलर सब्जेक्ट था, नाम हुए सब्जेक्ट के स्थान पर, तो वर्ब में एस एस लगता है। तो यू के साथ में एस एस नहीं लगना चाहिए। तो आना अंग्रेजी इसमें क्रिया है, तो आना अंग्रेजी क्या है, तो यू कम. हमारा सेंटेंस कंप्लीट हो गया। अब ऑब्जेक्ट इसमें है ही नहीं है। तुम्हारे यहाँ आने से पहले तो मैंने कहा नहीं, यहाँ अंग्रेजी होता तो कम हेयर लिख देते। तुम्हारे स्कूल में आने से पहले स्कूल भी नहीं, इसका मतलब ऑब्जेक्ट हमारा नहीं है। तो ये सेंटेंस हमारा यहीं कंप्लीट हो जाता है। नेक्स्ट हमारा है, यहाँ मैं आपको अगला रूल, एक रूल और बता रहा हूँ। आई और वी के साथ शैल हैव तथा बाकी सबके साथ विल हैव का प्रयोग सेंटेंस में करते हैं। Future perfect tense में हैज का प्रयोग नहीं होता। ये मैं पहले आपको बता चुका हूँ, ये नोटेबल पॉइंट है। इसमें विल, जैसे मैंने बताया था, आई वी के साथ शैल, बाकी सबके साथ हैज लगता है, हैज लगता है। और तो यह ध्यान रखना, शैल हैव सब में लगेगा, विल हैव या शैल हैव. आई वी के साथ शैल, बाकी सबके साथ आपका विल का प्रयोग होगा। अब हम लोग नेक्स्ट रूल कर, अब हमारा आता है नेगेटिव सेंटेंसेस। नेगेटिव सेंटेंस का मतलब होता है नकारात्मक वाक्य। और नकारात्मक वाक्य में हम जब देखते हैं तब पता चलता है जब उसमें नाट का प्रयोग किया गया हो। नेगेटिव सेंटेंस में नाट का प्रयोग शैल या विल के बाद एवं हैव से पूर्व करते हैं। इतना ध्यान रखना, जो स्ट्रक्चर मैंने बताया था अफर्मेटिव सेंटेंस में, तो यदि निगेटिव सेंटेंस हमारा नहीं वाला सेंटेंस है तो हम कहाँ नाट का प्रयोग करेंगे, विल या शैल के तुरंत बाद और हैव के पहले। तो यहाँ पे देखो विल या शैल यहीं तुरंत नाट लग गया, उसके बाद हैव लगता था, तो हैव नहीं लगेगा, हैव के बीच पहले और विल या शैल के बाद में नाट का प्रयोग करेंगे। बाकी वही रूल आपका लगेगा, जो कार्य पहले होगा उसको फ्यूचर परफेक्ट में करिए, जो कार्य बाद में होगा उसको प्रेजेंट इंडेफिनिट में करिए। तो हम देखते हैं, वह कल तक अपना कार्य पूरा नहीं कर चुकेगा। अब यहाँ पर हम सेंटेंस को समझ लेंगे तो इसमें कोई दो कार्य नहीं है, इसे सिंपल सा कार्य जैसे मैंने आपको सबसे पहले जो बताया था सेंटेंस उसके अकॉर्डिंग है। तो इसमें हम करेंगे सब्जेक्ट पहले हमारा वह है तो ही हो जाएगा, लड़का की बात कही ही। उसके बाद क्या है, विल या शैल का प्रयोग करेंगे तो ही के साथ विल, तो ही विल हैव. उसके बाद तुरंत नाट है, नहीं निगेटिव सेंटेंस होने के नाट हो जाएगा, सॉरी गलत हो गया यहाँ पर, यहाँ हैव का प्रयोग हमने बताया था, विल के तुरंत बाद नाट, उसके बाद हैव, ये हैव हो गया। उसके बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म कंप्लीटेड हो, क्योंकि पूरा करना की बात है, तो C O M P L E T E D completed. उसके बाद ऑब्जेक्ट क्या है, अपना कार्य, तो हिज होमवर्क, हिज है, ही के लिए अपना अंग्रेजी हिज होता है, his work, W O R K work. अब उसके बाद कल तक है तो बाई लिखेंगे बाई और कल की अंग्रेजी फ्यूचर टेंस में हम क्या करते हैं, टुमारो का प्रयोग करते हैं। तो T O M O double R O W, ये हमारा सेंटेंस कंप्लीट होता है। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे, अपने आपके आने से पहले मैं अपनी पुस्तक नहीं पढ़ चुकूँगा। ये भी नहीं निगेटिव सेंटेंस है, तो आपके आने से पहले, देखिए इसमें दो सेंटेंस वाला है, तो जो कार्य पहले होगा उसको फ्यूचर परफेक्ट में करेंगे। आपके आने से पहले मैं अपनी पुस्तक नहीं पढ़ चुकूँगा, तो मैं पहला काम क्या, पहले मैं पुस्तक नहीं पढ़ जो आपके आने से, तो पहले ये काम हुआ है, तो इसकी ट्रांसलेशन करेंगे आई सेल नॉट, यहाँ पर आई के साथ सेल का प्रयोग करिए, उसके बाद आई के साथ सेल होता है, तुरंत बाद नॉट लगाइए, उसके बाद हैव का प्रयोग करिए, आई सेल नॉट हैव ये लिखेंगे। उसके बाद पढ़ना का अंग्रेजी रीड होता है, R E A D read, I shall not have read. क्या पढ़ेंगे, अपना बुक, तो अपना का अंग्रेजी आई के अकॉर्डिंग माई होता है, तो यहाँ लिखिए माई बुक, तो I shall not have read my book, ये हमारा सेंटेंस कंप्लीट होता है। लेकिन अभी और कुछ बचा है, पहले दो सेंटेंस था तो बिफोर लगाइए, अब प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस में इसका कर लीजिए, बिफोर आपके आने से पहले, बिफोर यू कम, यू के साथ वर्ब में एस एस नहीं लगता है, ये सेंटेंस हमारा कंप्लीट हुआ। आपके आने से पहले मैं अपनी पुस्तक नहीं पढ़ चुकूँगा, तो पहले आपके आने से पहले I shall not complete read my book, मैं अपना पुस्तक नहीं पढ़ चुकूँगा, बिफोर यू कम, आपके आने से पहले, ये हमारा सेंटेंस कंप्लीट है। नेक्स्ट हम ले, सोने से पहले बच्चे ने दूध नहीं पिया होगा, अब नहीं पिया होगा या नहीं पी चुका होगा, तो ऐसे सेंटेंस आपका आता है, ये भी प्रेजेंट परफेक्ट है। तो पहले क्या काम हुआ, दूध नहीं पी चुका होगा, तो यहाँ पर लिखेंगे बच्चे ने दूध नहीं पी चुका होगा, the child C H I L D, the child will not, क्योंकि चाइल्ड के साथ विल का प्रयोग होगा, नॉट तुरंत लगा देंगे, उसके बाद हैव लिखेंगे, the child will not have, उसके बाद पीना का अंग्रेजी ड्रिंक होता है, तो ड्रिंक ड्रैंक ड्रंक होता है, डी आर यू एन के, ये ड्रंक हो गया क्या, मिल्क, मिल्क। उसके बाद बिफोर, बिफोर सोने से पहले, एक मिनट, सोने से पहले, तो बिफोर यहाँ पर ही स्लीप्स, ही, ही के साथ यस या यस लगेगा, S L double E P S sleeps, ये हमारा सेंटेंस कंप्लीट हुआ। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब हमारा शुरू होता है इंट्रोगेटिव सेंटेंस। इंट्रोगेटिव सेंटेंस का मतलब है प्रश्नवाचक वाक्य। ऐसे वाक्य जिसमें प्रश्न पूछने की बात कही, प्रश्न से संबंधित बात कही गई हो, तो वो सेंटेंस हमारा प्रश्नवाचक है। जब प्रश्नवाचक शब्द वाक्य के प्रारंभ, पहला सेगमेंट क्या हम समझेंगे, जब प्रश्नवाचक शब्द वाक्य के शुरू में ही होता है। जैसे क्या सात बजने से पहले लड़के मैच खेल चुकेंगे, नहीं, क्या स्टार्टिंग, ये प्रश्नवाचक शब्द क्या है, ये आपका प्रश्नवाचक शब्द वाक्य के स्टार्टिंग में ही है। तो ऐसे टेंस का ट्रांसलेशन हम कैसे करते हैं, इसके लिए मैं आपको स्ट्रक्चर यहाँ पर बता दिया। इसका मैं प्रयोग करूँगा विल या सेल, सबसे पहले लिखूंगा विल या सेल किसके अकॉर्डिंग, सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग है, तो हम सब्जेक्ट पहले पहचानेंगे, सब्जेक्ट इसका क्या, क्या सात बजे से पहले लड़के, तो पहले कौन सा काम हुआ? लड़के मैच खेल चुकेंगे, पहले ये काम हुआ है सात बजे से पहले, सात बजा नहीं उसके पहले से लड़के मैच, तो पहले काम क्या हुआ? मैच खेलने का हुआ। तो यहाँ पर लड़के आपका सब्जेक्ट है, तो जब लड़के सब्जेक्ट है तो विल का प्रयोग करेंगे। तो यहाँ पर हमारा सबसे पहले विल या सेल में से विल, विल का प्रयोग करेंगे, डब्ल्यू आई डबल एल, क्योंकि आई बी के साथ ही केवल सेल लगता है। तो हम यहाँ शुरू करेंगे। तो हम पहले विल का प्रयोग करेंगे, उसके बाद सब्जेक्ट हमारा क्या है, सब्जेक्ट हमारे इसमें क्या है, लड़के हैं, तो बॉयज़ हो जाएगा, विल बॉयज़। उसके बाद हम क्या करेंगे, हैव का प्रयोग कर देंगे, will, will the boys have, have verb का third form P L A Y E D, played का प्रयोग करें। उसके बाद हम क्या प्रयोग करेंगे, प्लेड क्या करेंगे, ऑब्जेक्ट हमारा the match, played the match. उसके बाद बिफोर लिखेंगे हम, B E F O R E, before. Before में हम क्या लिखेंगे, सात बजने से पहले, before it is seven, before it is seven, seven का प्रयोग यहाँ पर, बिफोर सेवन ओ क्लाक ये भी लिख सकते थे, लेकिन बिफोर इट इज सेवन भी लिख दिए तब वो कंप्लीट, क्योंकि प्रेजेंट इंडेफिनिट में चेक करना था। अब हम लोग आगे सेंटेंस कंप्लीट करते हैं। जब इंट्रोगेटिव वर्ड, प्रश्नवाचक शब्द जिसे कहते हैं, वाक्य के बीच में आया, अभी तो हमने वाक्य के प्रारंभ में वाला पढ़ चुका हूँ, अब वाक्य के बीच में आया उसको कैसे कहते हैं। तो जब वाक्य के बीच में आया होता है तो उस वर्ड की अंग्रेजी हम सबसे पहले लिखते हैं। जिस जो प्रश्नवाचक शब्द वाक्य के बीच में आया है उस प्रश्नवाचक शब्द की अंग्रेजी हम पहले लिखते हैं, जिसे क्वेश्चन वर्ड कहते हैं। उसके बाद विल या शैल का प्रयोग करेंगे, उसके बाद सब्जेक्ट लगाकर हैव लिखेंगे, फिर वर्ब का थर्ड फॉर्म लिखेंगे, फिर बिफोर लिखेंगे, फिर सब्जेक्ट वर्ब की फर्स्ट फॉर्म एस एस का प्रयोग करके ऑब्जेक्ट लिख करके प्लस क्वेश्चन मार्क जरूर लगाएंगे। यहाँ पर वही है, जो कार्य पहले हुआ उसको Future Perfect में करेंगे, जो कार्य बाद में उसको प्रेजेंट इंडेफिनिट में किया गया है। अब सेंटेंस को हम पढ़ते हैं, वर्षा होने से पहले वह कहाँ जा चुका होगा। अब यहाँ पर कौन सा सेंटेंस पहले है, पहले वह कहाँ जा चुका होगा, यही पहले पहले करेंगे इसी के ट्रांसलेशन। तो इसका ट्रांसलेशन क्या, वर्षा होने से पहले वो कहाँ जा चुका होगा, तो हम कहाँ की अंग्रेजी पहले लिखेंगे, व्हेयर, उसके बाद will, W H E R E, where will shall में से विल का प्रयोग करेंगे, क्योंकि ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट हमारा क्या है, सब्जेक्ट हमारा ही है, तो वेयर विल ही, उसके वह है, तो वेयर विल ही. उसके बाद हम क्या प्रयोग करेंगे, है जो है में से नहीं, है तो लगेगा नहीं, वेयर विल ही हैव, उसके बाद गॉन, जाना है तो गॉन हो जाएगा, जी ओ एन ई गॉन। उसके बाद before, B E F O R E before, उसके बाद वर्षा होने से पहले नहीं, वर्षा होने से पहले बिफोर इट रेन्स, क्योंकि इट के साथ में वर्ब में एस एस हम जोड़ देते हैं। इस तरह से हमारा सेंटेंस कंप्लीट हुआ। वर्षा होने से पहले वो कहाँ जा चुका होगा, where will he have gone before it rains. इसी स्ट्रक्चर पर हमारा सेंटेंस कंप्लीट हुआ है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, सूरज छिपने से पहले कितने लड़के यहाँ आ चुके होंगे। तो यहाँ कितने लड़के यहाँ आ चुके हैं, पहले इसका ट्रांसलेशन करेंगे। तो देखते हैं हाउ मेनी, क्या लिखेंगे, हाउ मेनी, क्योंकि लड़कों को हम काउंट कर सकते हैं, हाउ मच नहीं प्रयोग, कितने लड़के की हाउ मेनी हो जाएगा, उससे रिलेटेड नाउन लिखेंगे हाउ मेनी बॉयज़। उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पर देखिए हाउ मेनी बॉयज़, उसके बाद विल या शैल का प्रयोग करेंगे, तो विल लगेगा यहाँ पर, हाउ मेनी बॉयज़ विल, उसके बाद हैव, उसके बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म, तो कम ही होता, कम केम कम, यहाँ आ चुके आना का अंग्रेजी कम होता है, विल है कम, उसके बाद ऑब्जेक्ट है ही नहीं है, नहीं है, यहाँ पर हेयर का प्रयोग करेंगे, H E R E here, उसके बाद लिखेंगे before, B E F O R E before, उसके बाद जो हमारा सेंटेंस को प्रेजेंट इंडेफिनिट में करेंगे, before the sun, the sun सूरज छिपने में द सन सेट्स, क्योंकि सन आपका सिंगुलर नाम है, सिंगुलर नंबर, इसलिए यहाँ पर वर्ब में एस एस लग गया, सेट्स हो गया। उसके बाद यहाँ क्वेश्चन मार्क लगा देंगे, हाँ इस ऊपर वाले सेंटेंस में क्वेश्चन मार्क लगा देंगे। तो हमारा क्या, सूरज छिपने से पहले कितने लड़के यहाँ आ चुके होंगे, how many boys will have come, कितने लड़के यहाँ आ चुके हैं, इसका ट्रांसलेशन कर दीजिए। फिर बिफोर पहले कहीं लिखे सूरज छिपने से पहले, तो बिफोर द सन सेट्स, ये हमारा सेंटेंस कंप्लीट हो। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, अध्यापक के आने से पहले कौन तुम्हारे पुत्र को दंड दे चुका होगा। तो यहाँ पर हम पहले कौन तुम्हारे पुत्र को दंड दे चुका होगा, तो इसका ट्रांसलेशन करेंगे, तो हम क्या लिखेंगे, हु विल हैव, वर्ब का थर्ड फॉर्म प्रयोग करेंगे, पनिश्ड, दंड देने का अंग्रेजी पनिश्ड होता है, पनिश्ड किसको, योर सन को, योर सन, योर सन, फिर बिफोर का प्रयोग कीजिए, बिफोर तुम्हारे आने से पहले क्या है, हम्म, अध्यापक के आने से पहले, before, before the teacher, T E S C H E R, teacher comes, ये हमारा सेंटेंस कंप्लीट होता है। अब हम लोग नेक्स्ट देखेंगे, यानी अध्यापक आने से पहले तुम्हारे पुत्र को दंड, दंड, पुत्र को दंड दे चुका होगा, यानी कौन दे चुका होगा, तो इस तरह से who will have punished your son before the teacher comes, ये सेंटेंस होता है। अब हम लोग आगे देखते हैं है जैसे अगला सेंटेंस, अगर वाक्य इंट्रोगेटिव निगेटिव हो तो सब्जेक्ट के पश्चात नॉट लगा देते हैं। हाँ, यदि ये भी बताया गया आपको ये सेंटेंस आपका इंट्रोगेटिव निगेटिव हो, नहीं प्रश्नवाचक भी हो, नकारात्मक भी हो, तो नॉट का प्रयोग हम कहाँ करेंगे, बस सारा ऐसे सेम टू सेम रहेगा, जिसमें हम सब्जेक्ट के तुरंत बाद क्या लगे, निगेटिव निगेटिव हो तो सब्जेक्ट के पश्चात नॉट का। जैसे ये सेंटेंस अध्यापक के आने से पहले तुम्हें कौन नहीं मार चुका, ऐसा कौन दंड नहीं चुका, तो जहाँ आपका सब्जेक्ट है तो कौन वाले सेंटेंस में तो फिलहाल तुरंत लगेगा हु विल नॉट हैव लग जाएगा, लेकिन और भी सेंटेंस जो है उसमें जहाँ सब्जेक्ट के तुरंत बाद हम नॉट का प्रयोग कर देते हैं। जैसे हमारा क्या गाड़ी के आने से पहले हम टिकट नहीं ले चुके होंगे, ये आपका निगेटिव भी है और इंट्रोगेटिव भी है, दोनों सेंटेंस हमारे सामने है। तो इसको हम क्या करेंगे, तो पहले स्टार्ट करेंगे शैल, क्योंकि स्टार्ट में क्या प्रश्नवाचक सब स्टार्ट में ही है तो हम लिखेंगे सेल, उसके बाद ऑब्जेक्ट हमारा वी है, हम टिकट नहीं ले चुके होंगे, इसका ट्रांसलेशन हम पहले करेंगे। तो क्या हम टिकट नहीं ले चुके होंगे, इसका ट्रांसलेशन करेंगे तो सेल वी, उसके सब्जेक्ट है ये वी, तो इसका मतलब नॉट लग जाएगा तुरंत यहीं पर, क्योंकि निगेटिव है, सेल वी नॉट है, उसके बाद हैव का प्रयोग, उसके बाद सेम वही सेंटेंस रहेगा, हैव, उसके बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म टेकन हो जाए, लेना का अंग्रेजी टेकन होता है, टेकन क्या लेने के लिए ऑब्जेक्ट आता है, तो taken the tickets, T I C K K E T S, tickets. उसके बाद बिफोर का प्रयोग करिए, बिफोर, उसके बाद यहाँ पर ट्रेन, गाड़ी आने से पहले, तो before the train arrives, A double R I V E S, यहाँ पर क्वेश्चन मार्क लगाना नहीं भूलते हैं। इस तरह से ही हमारा सेंटेंस कंप्लीट होता है। अब हम लोग आगे होमवर्क सेगमेंट कंप्लीट करेंगे। तो ये हमारा होमवर्क है, आपको करना है, आप इसको, इसका सोल्यूशन नेक्स्ट वीडियो में आपको दे दिया जाएगा। तो होमवर्क देखिए, घर जाने के बाद तुमने क्या किया? क्या मेरे सोने से पहले वह दूध पी चुका था? वर्षा होने से पहले वह अपना काम समाप्त कर चुका होगा। क्या वर्षा होने से पहले मोहन घर नहीं जा चुका होगा? मेहमानों के आने से पहले हम खाना नहीं खा चुके होंगे। सरिता अगले माह घर वापस आ चुकेगी या फिर घर वापस आ जाएगी। उसने एक सांप मार दिया है। क्या क्या मैंने एक चोर नहीं पकड़ा है? उसके बाद है, किसान अपना खेत क्यों नहीं जोत रहा था? तुम मेरे नौकर को बुला रहे थे। ये आपका सेंटेंस, टेन सेंटेंस है। अब इसको आप अपने हिसाब से करिएगा और यदि जो प्रॉब्लम होगी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में इसका सोल्यूशन दूंगा, उसे मेल कर लीजिएगा एक्सप्लेनेशन के साथ। अब हम लोग पिछला जो आपको वीडियो में पढ़ाया था उसमें जो होमवर्क मिला था उसका सोल्यूशन करेंगे। तो हमारा सबसे पहला सेंटेंस है, वह अपने भाई के आने से पहले पत्र लिख चुका था। तो इसको पहचाने किस टेंस का वाक्य है, तो लिख चुका था है, तो चुका था चुकी थी होता है तो पास्ट परफेक्ट होता है। तो पास्ट परफेक्ट के रूल्स जो मैंने आपको इस वीडियो पिछली वीडियो में बताया था उसके अकॉर्डिंग आप लगाएंगे। आप उसको ना पढ़े हों तो उसको जा करके इसके पहले वाला वीडियो आप ज़रूर देखिए, और वो भी आपको सब वीडियो देखना चाहिए जिससे आपको सारे ट्रांसलेशन के जितने पार्ट जितनी चीज़ मैंने बताया आपको सब क्लियर होने वाले हैं, उसको ज़रूर देख लीजिए। फिर भी आपको कोई भी डाउट हो, कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं आपके सोल्यूशन को, मैं आपके प्रॉब्लम को कंप्लीट करने का पूरा कंप्लीट सॉल्व करने का पूरा प्रयास करूंगा। तो हमारा सेंटेंस ये देखिए, इसको हम पहचान चुके हैं, प्रेजेंट यानी पास्ट परफेक्ट टेंस का वाक्य है। तो इसका पास्ट परफेक्ट टेंस में मैंने क्या लिखा, पहले सब्जेक्ट होना चाहिए, फिर हैड होना चाहिए, वर्ब का थर्ड फॉर्म होना चाहिए, फिर ऑब्जेक्ट होना चाहिए। लेकिन इसमें दो कार्य एक साथ हुआ है, तो ये भी जो परफेक्ट प्रेजेंट एक सेंटेंस हमारा जो पहले हो गया उसको पास्ट परफेक्ट में करेंगे और दूसरा वाला प्रेजेंट इंडेफिनिट में करेंगे। तो यहाँ पर देखिए, वह अपने भाई से आने से पहले पत्र लिख चुका, तो पहले भाई नहीं आया था, उसके पहले ही पत्र लिखा लिखा जा चुका था, तो पहले पत्र लिख चुका था। कौन लिख चुका, ही, वही तो लिख चुका था, इसलिए ही उसके बाद हैड वर्ब का थर्ड फॉर्म हमारा क्या है, रिटर्न, लिखने की अंग्रेजी रिटर्न हो जाएगा। क्या लिखने की बात हो रही है, पत्र, तो अ लेटर। पहले की बात हो रही है इसलिए बिफोर लगाइए, उस अपने भाई के आने से पहले। तो his brother came, his brother उसका भाई, और केम मतलब आपका वर्ब हो गए सेकेंड फॉर्म में। तो पास्ट इंडेफिनिट सेंटेंस हमारा कंप्लीट हुआ। तो he had written a letter before his brother came. Next हमारा है खाना खाने के बाद मैं उसके घर गया। खाना खाने के बाद मैं उसके घर गया, पहले कौन सा कार्य हुआ, पहले खाना मैंने खा लिया है तब उसके घर गया हूँ। तो पहले खाना खाने वाला ट्रांसलेशन पहले करेंगे पास्ट, पास्ट परफेक्ट में, उसके बाद उसको हो गया, ये पास्ट इंडेफिनिट में कर लेते हैं। तो वह खाना खाने के बाद, तो कौन खाना खाने के बाद, मैं ही तो, मैं, मैं खाना खाने के बाद, क्योंकि मैं यहाँ लिखा मैं उसके घर गया, तो मैं ही तो खाना खाने के बाद गया उसके घर, तो मैं आपका आगे हो जाएगा। तो आई, अब ध्यान देना ये आपका ट्रांसलेशन भले बाद में है, इसको हम बाद में इसे प्रेजेंट डिफिनिट, क्योंकि ये बाद में हुआ है वर्क, तो इसका हम प्रेजेंट डिफिनिट में करेंगे, लेकिन बाद वाला जो सेंटेंस होता है उसको हम पहले ट्रांसलेशन करते हैं। तो मैं उसको घर गया, इसी को मैं पहले करूंगा, बट इसको पास्ट परफेक्ट में करके प्रेजेंट पर इंडिफिनिट में करूंगा। तो मैं उसके घर गया, तो I went to his home. Past indefinite का मैंने स्ट्रक्चर बताया था, सब्जेक्ट वर्ब का सेकंड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, ये होता था। तो आई आपका सब्जेक्ट हो गया, वेंट आपका वर्ब का सेकंड फॉर्म हो गया, उसके बाद ऑब्जेक्ट आपका टू हिज होम, तो I went to his home. After लगे क्योंकि बाद की बात हो रही है, तो बाद की अंग्रेजी आफ्टर होती है। खाना खाने के after he had eaten food, तो ही आपका क्या है, I went to his home, तो उसके घर जाने, तो उसके मतलब वह खाना खाने के बाद, वह है इसलिए ही हैड वर्ब का थर्ड फॉर्म ईटन लगेगा, फिर ऑब्जेक्ट आपका भोजन है खाना, तो फूड हो जाएगा। तो I went to his home after he had eaten food, उसके खाने के बाद मैं, खाने के बाद मैं उसके घर गया। यह ट्रांसलेशन हमारा कंप्लीट। नेक्स्ट देखते हैं, क्या मेरे सोने से पहले वह दूध पी चुका था। अब देखो पहले इसमें लिखा है, तो यहाँ वह दूध पी चुका पहले है, उसके बाद मेरे सोने से पहले, तो वह भी दूध पी चुका था, इसका ट्रांसलेशन करेंगे, बट ये इंट्रोगेटिव है, तो क्या वह दूध पी चुका था ऐसा समझिए, इसका ट्रांसलेशन करिए। तो इस ट्रांसलेशन गलत लिखा है, तो यहाँ पहले हैड इसको आगे करना चाहिए था, यहाँ हैड होगा, उसके बाद में ये हैड यहाँ हो जाएगा, और ये तब ऐसे had he drunk milk, had he drunk milk before I slept, क्योंकि सोना का अंग्रेजी क्या है, verb past indefinite I slept. घर में सोना, मेरे क्या मेरे घर में सोने, मेरे बिस्तर सोने से पहले, ऐसा कुछ कहा नहीं गया, तो ऑब्जेक्ट है नहीं, तो इसमें I slept करके छोड़ देंगे, यहाँ ऑब्जेक्ट नहीं लिखेंगे। तो had he drunk milk before I slept, यहाँ पर क्वेश्चन मार्क जरूर लगाएंगे। घर जाने के बाद तुमने क्या किया, घर जाने के बाद तुमने क्या किया, तो तुमने क्या किया ये आपका पहले घर गया उसके बाद तब कुछ काम हुआ होगा, तो पहले घर जाने वाला ट्रांसलेशन पास्ट परफेक्ट में करेंगे, और ये तुमने क्या किया इसको हम प्रेजेंट इंडिफिनिट में करेंगे। अब यहाँ देखिए, लेकिन प्रेजेंट इंडिफिनिट पास्ट इंडिफिनिट में करेंगे तो पास्ट इंडिफिनिट जो सेंटेंस बाद में होता है उसी को अंग्रेजी पहले लिखते हैं, तो पास्ट इंडिफिनिट पहले करेंगे।
तो तुमने क्या किया, तो इसको पास्ट इंडेफिनिट में क्या होगा, व्हाट डिड, क्योंकि क्वेश्चन मार्क पहले लगेगा, उसके बाद डिड का प्रयोग होता है, फिर सब्जेक्ट आता है, फिर आपका वर्ब आता है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लगता है, उसके बाद में व्हाट डिड ही डू, तुमने घर में क्या किया, तुमने खेत में क्या किया, तुम उसके यहाँ क्या किया, ऐसा होता तो ऑब्जेक्ट होता, ऑब्जेक्ट है नहीं। व्हाट डिड यू डू, उसके बाद आफ्टर लगा दीजिए, बाद घर जाने के, आफ्टर किसके, उसके, तो आफ्टर ही हैड गॉन, इसको आप पास्ट परफेक्ट में कहेंगे। तो क्या होगा, what did you do after he had gone. Next देखते हैं, स्कूल जाने से पहले तुमने कितना दूध पी चुके थे, तुम कितना दूध पी चुके थे, ये हमारा है। तो जाने से पहले तुम कितना दूध पी चुके थे, इसकी ट्रांसलेशन पहले करेंगे, पहले स्कूल जाने से पहले ये काम हो गया है। तो तुम कितना दूध पी चुके थे, हाउ मच, क्योंकि दूध को हम काउंट नहीं कर सकते हैं, इसलिए हाउ मच मिल्क, फिर हैड लगेगा, पास्ट परफेक्ट में है हैड, फिर वर्ब का third form drunk, drink drank drunk होता है, तो had, how much milk had drunk before had you drunk, यहाँ पर सब्जेक्ट है had you drunk before he went to home, आपको पास्ट इंडेफिनिट में करना पड़ेगा जो आपका बचा स्कूल जाने से पहले, तो before you went, before he went to school, ये हमारा सेंटेंस कंप्लीट होता है। मैंने आज एक चोर पकड़ा है, तो पकड़ा है, यहाँ आ है, ई है, ए है आए, या चुका है, चुकी है, चुके हैं आए, तो प्रेजेंट परफेक्ट होता है। तो हमारा प्रेजेंट परफेक्ट का ट्रांसलेशन करना है इसको, तो सब्जेक्ट आई हो गया। प्रेजेंट परफेक्ट का स्ट्रक्चर क्या होता है, I you we they singular plural subject तथा के साथ में हम हैव का प्रयोग करते हैं, फिर वर्ब का थर्ड फॉर्म लगाते हैं। ही सी इट और सिंगुलर सब्जेक्ट नाम के साथ में हैज का प्रयोग करते हैं और फिर वर्ब का थर्ड फॉर्म लगाते हैं। नहीं, वर्ब का थर्ड फॉर्म हम प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में सब में लगाते हैं। तो आई है काट ए थीप, क्योंकि आई है पकड़ने के क्या होता है वर्ब काट हो गया, और क्या थीप चोर, टुडे हो गया सेंटेंस कंप्लीट। अगला है मैं कक्षा में नहीं पढ़ रहा हूँगा, ये आपका रहा रही रहे के साथ में हूँगा लगा है, तो ये फ्यूचर कंटिन्यूअस टेंस का हो गया। अब फ्यूचर कंटिन्यूअस टेंस में आपको विस्तार से पढ़ाया हूँ, उसके स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग इसका ट्रांसलेशन करूँगा। सब्जेक्ट आपका आई है, फिर सेल लगेगा, आई के साथ सेल लगता है सेल, उसके बाद नेगेटिव है तो सेल और विल के तुरंत बाद नॉट लगता है, सेल नॉट उसके बाद बी, तो I shall not be, verb का आई एन जी फॉर्म लगाइए, रीडिंग पढ़ना क्या जी, I shall not be reading, कहाँ पढ़ाई कक्षा में, तो इन द क्लास, तो I shall not be reading in the class, ये हमारा सेंटेंस कंप्लीट होता है। तो मैं कक्षा में नहीं पढ़ रहा हूँगा, I shall not be reading in the class. तो दोस्तों आज हम आप लोगों को एक स्पेशल टॉपिक के बारे में बताने की जो आपसे वादा किया था वो आपको मैं बता रहा हूँ, उसको सुनिए। और हमारा संविधान हर व्यक्ति को अभिव्यक्ति की आज़ादी का अधिकार देता है, मतलब देश का हर नागरिक किसी भी विषय पर अपनी बात रखने और दूसरों के साथ साझा करने का अधिकार रखता है। लेकिन ये भी देखा गया है कि सूचना और पारदर्शिता के बिना अभिव्यक्ति की आज़ादी अधूरी रहती है।
इसलिए सरकार 2005 में सूचना का अधिकार कानून लेकर आई। यह काम भारत जैसे जटिल और विविध लोकतंत्र जैसे देशों के लिए जरूरी है। यह कानून लोकतंत्र के प्रति आम नागरिक की आस्था को बल देता है, मजबूत बनाता है। आइए देखते हैं इस कानून की खास बात। वैश्विक स्तर पर सूचना के अधिकार की पहचान 1948 में संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा यूनिवर्सल टेक्नीशियल द्वारा ह्यूमन राइट्स को अपनाने के बाद मिली। इस मैकेनिज्म का मकसद मीडिया का या दूसरे माध्यम से आमजन को सूचना मांगने और देने का अधिकार देता था और कई देशों और कई दशकों बाद लोकतंत्र को मजबूत करने और गवर्नेंस में पारदर्शिता लाने के उद्देश्य से भारतीय संसद ने भी सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 यानी 2005 सारे देश में लागू कर दिया। सूचना के अधिकार कानून का मूल मकसद नागरिकों को जानकारी उपलब्ध उपलब्ध <clears throat> कराकर सशक्त बनाना, सरकार की कार्यशैली में पारदर्शिता और जवाबदेही को सुनिश्चित करना, भ्रष्टाचार को रोकना और लोकतंत्र की कार्यशैली को बढ़ावा देना और शिक्षा देना है। ये कानून नागरिकों को सरकार की गतिविधियों के बारे में अवगत कराने की दिशा में बड़ा कदम है। इस कानून के तहत कोई भी नागरिक किसी भी सरकारी कार्यालय में आरटीआई दर्ज कराकर जरूरी जानकारी ले सकता है। ये कानून सरकार से लिखित सवाल जवाब करने का हक हर नागरिक को देता है। भारत सरकार ने भ्रष्टाचार को खत्म करने की दिशा में अभी एक प्रभावी कदम के रूप में सूचना के अधिकार विधेयक को 2005 में संसद से पारित करवाया। <clears throat> जुलाई 2019 में इसमें संशोधन कर कमियों को दूर कर दिया गया। अब जानते हैं इस कानून की बड़ी बातों को। आरटीआई के अंतर्गत सभी संवैधानिक निकाय, संसद, राज्य विधानसभा के द्वारा गठित संस्थाओं और निकाय शामिल होते हैं। आरटीआई एक्ट के अंतर्गत वो सभी एक्ट शामिल हैं जो सरकारी आदेश से बनी है या जब सरकार से वित्तीय सहायता लेने या आवेदक को दस रुपये का आवेदन शुल्क देना पड़ता है। कई राज्यों के आवेदन शुल्क में विभिन्नता हो सकती है। गरीबी रेखा के नीचे वाले आवेदक बिना किसी शुल्क के सूचना मांग सकते हैं। मांगी गई सूचना अगर आवेदक की व्यक्तिगत जीवन से जुड़ी है तो उसे 48 घंटे के भीतर ही उपलब्ध कराने का प्रावधान है। आरटीआई एक्ट में ये भी कहा गया है कि सभी सार्वजनिक प्राधिकरण अपने दस्तावेजों का संरक्षण कंप्यूटर में करें। प्राप्त सूचना से असंतुष्ट होने में होने की स्थिति में आप स्थायी स्थानीय से लेकर राज्य तथा केंद्रीय सूचना आयोग में अपील कर सकते हैं। इस एक्ट के अनुसार केंद्रीय स्तर पर एक मुख्य सूचना आयुक्त और 10 या 10 से कम सूचना आयुक्तों की सदस्यता वाले एक केंद्रीय सूचना आयोग के गठन का प्रावधान है। इस कानून में केंद्र के तर्ज पर राज्यों में भी एक राज्य सूचना आयोग का गठन का प्रावधान रखा गया है। राष्ट्र की संप्रभुता अखंडता और सामरिक हितों पर प्रतिकूल प्रभाव डालने वाली सूचनाओं को कानून के दायरे से बाहर रखा गया है। सेक्शन 24 सब सेक्शन 1 के अंतर्गत सिक्योरिटी एवं इंटेलिजेंस एजेंसीज को भी इस कानून के दायरे से बाहर रखा गया है। अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति थॉमस जेफरसन ने कहा कि सूचना लोकतंत्र की मुद्रा होती है। सूचना किसी भी जीवंत तथा सभ्य समाज में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती है। तो दोस्तों, मैं आपको जो भी जानकारी आपको दिया हूँ, आपको इस अच्छे समझ में आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के बीच शेयर ज़रूर करें। तो दोस्तों, BMK Maths Education के इस टेन सेगमेंट में फिर मैं एक बार दोबारा एक नई जानकारी के साथ मिलेंगे। So thanks for watching this video.